सर्दी ने तो दस्तक दे ही दी है और साथ ही साथ गले में किचकिच, बदन दर्द, सर्दी, खांसी, जुकाम, कफ, ये हम बड़े से छोटे लेकर सब में आम एक बीमारियाँ आ जाती है। कम ज़्यादा हम सबको इसको फेस करना ही पड़ता है। इस समय डॉक्टर के पास जाके फिजूल के खर्चा करना भी नहीं होगा तो हम ऐसे ही घर में एक आसान सी रेमेडी लाई है जो आप बच्चे से बड़ो सभी यूज़ कर सकते हो और बहुत आसानी से इससे रिलीफ भी पा सकते हो। जो इंग्रेडिएंट्स सबके घर में अवेलेबल हो उसी से आज हम ये रेमेडी बनाएंगे। तो इसके लिए मैंने तीन से चार लौंग लिए हैं। ये लौंग को मैंने थोड़ा तवे पे ड्राई रोस्ट कर लेंगे एकदम लो फ्लेम में। और यहाँ पे मैं थोड़ा सा काले मिर्च लिए थे साबुत, ये भी सबके घर में अवेलेबल हो जाता है। यहाँ पे भी ये भी मैं दस से बारह लेंगे, इसको भी मैं थोड़ा लौंग के संग ड्राई रोस्ट कर लेंगे। एकदम लो फ्लेम में सबको मैं तीस सेकंड के लिए अच्छे से सेक लेंगे, जब तक ये थोड़ा सेकना ना हो जाए। तो देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पे लौंग जो है इसमें थोड़ा सफ़ेद कलर का हो गया है, अच्छे से सेक गया है। अभी इससे ज़्यादा नहीं सेकेंगे, नहीं तो ये सब जल जाएगा। अभी गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और ये सबको रूम टेम्परेचर पे थोड़ा ठंडा कर लेंगे। अभी मैंने यहाँ पे एक बेलन लिया है, बेलन में सबको मैं निकाल लूँगी। इसको मैं थोड़ा दरदरा करके पाउडर बना लेंगे। आपके पास हमाल दिस्ता हो या कोई भी हो तो आप ले सकते हो, लेकिन ये सबसे इजी तरीका है। बेलन से मैं थोड़ा सा इसको प्रेस करते जाएंगे तो ये आसानी से दरदरा पाउडर बन जाएगा। आप देख सकते हो दोस्तों कितना सुंदर ये धीमे धीमे पाउडर बनता जा रहा है। थोड़ा दरदरा रखना है, ज़्यादा एकदम मुलायम नहीं करना है। तो मेरा दरदरा पाउडर बन के रेडी हो गया है। अभी मैं इसको एक कटोरी में निकाल लेती हूँ। मिनटों में ये बहुत ही आसान सी home remedy बन के रेडी हो जाएगा और बच्चे से बड़ों सभी हम इसको ले सकते हैं बहुत इजी तरीके से। और एक दूसरा जो इंग्रेडिएंट्स लेना है वो है शहद। आप कोई सा भी अच्छे ब्रांड के शहद ले सकते हो। इसमें बहुत सारे प्रॉपर्टी पाए जाते हैं। गले में जो खिचखिच कफ आ जाता है तो हनी से हम बहुत आसान से ये सब कुछ निकाल सकते हैं। इसमें बहुत सारे एंटीबायोटिक, एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं। तो हनी हम सबके लिए बहुत पुराने ज़माने से प्रोटेक्शन का काम करते हैं। तो यहाँ पे मैं एक चम्मच हनी निकाल लिए हूँ। अभी जो पाउडर मैं बना के रखे थे उसको भी मैं आधा चम्मच ले लेंगे। तो सबको मिला के मिक्स कर लेंगे। दो साल से कम उम्र के बच्चे ये ना यूज़ करें, दो साल से लेके बूढ़े तक हम सभी इसको यूज़ कर सकते हैं। सुबह उठ के खाली पेट इसको आधा चम्मच खा लेना है। इसके बाद पानी भी या कुछ नहीं पीना है। रोज़ाना सुबह उठ के आप ये home remedy को दिन में एक बार लेके देखो, गारंटी है पूरा सर्दी आपको किसी भी तकलीफ का सामना नहीं करना पड़ेगा, बच्चे से बूढ़े तक।
तो दोस्तों ऐसे ही मिलते रहेंगे नए नए video के संग। Bye bye, take care.